विधानसभा का विशेष सत्र शुरू हो चुका है पाँच फरवरी से लेकर अभी आठ फरवरी तक चलने वाला है और उसमें जो मुख्य रूप से जो मुद्दा यहाँ पर रहने वाला है, जिसमें व्यापक रूप से इसमें चर्चा होगी, वो है uniform civilcode. तो uniformcivilcode को लेकर हम बातचीत यहाँ पर करेंगे कि भाई ये प्रक्रिया क्या कुछ होती है, इसे केंद्र लागू करता है या राज्य लागू करता है या दोनों मिलकर लागू करते हैं, कई तरह की असमंजस यहाँ पर बनी हुई है। तो UCC लागू करने की प्रक्रिया पर हम बातचीत करेंगे, साथ ही साथ UCC के इस ड्राफ्ट में आ, क्या कुछ है उन मसलों पर भी हम बातचीत करेंगे। हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और गढ़वाल से सांसद tirath singh rawat जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
थैंक यू, धन्यवाद।
आ, सबसे पहले UCC की प्रक्रिया के बारे में आपसे हम समझना चाहेंगे, क्योंकि लोगों में असमंजस है कि भाई ये राज्य लागू करता है या केंद्र करता है, तो थोड़ा सा क्लियर तरीके से उसे आप दर्शकों को बता सकें।
uniformcivilcode आज उत्तराखंड राज्य ने अपनी कमेटी के द्वारा इसको सामने लाए हैं और मैं इसके लिए वहाँ के मुख्यमंत्री और उनकी टीम को और साथ में जो कमेटी ने समय पे ये रखा उनको बधाई देना चाहूँगा। पहला राज्य होगा ये। अभी कमेटी के अंदर था, उसने मुख्यमंत्री को सौंपुर्द किया है। कल से जो सदन चलेगा विधानसभा के अंदर, उसमें वो कल या परसों कभी भी ला सकते हैं और उसमें रखेंगे, चर्चा होगी, बहस होगी और उसके बाद फिर वो एक प्रस्ताव करके आगे पेश करेंगे। यह इसमें कानून बनेगा, ये केंद्र को भी भेजा जाएगा और केंद्र का भी ये कि वो अन्य राज्यों से भी ये बिल आएंगे तो उसके समय आने पर जब भी होगा। और जैसे मोदी गारंटी हम कहते हैं और सबको साथ लेकर चलना, आत्मसात लेकर आगे बढ़ना, देश को चिंता और विकसित भारत की जो कल्पना है मोदी जी की संरचना दो हज़ार सैंतालीस, उस ओर हम बढ़ रहे हैं। तो निश्चित है कि मोदी जी की जिस तरह लोगों का एक उनके प्रति एक आस्था और जो भी कहते हैं वो करते हैं, तो जब ये सारे प्रदेशों से आया जाएगा तो स्वाभाविक समय आने पर वो भी होगा, कानून बनेगा। लेकिन मैं ये कह सकता हूँ कि उत्तराखंड पहला राज्य होगा जिसने कि इस पे एक सभी समुदाय को लोगों को पूछ करके और उस कमेटी ने अपना ड्राफ्ट तैयार किया और समय पे ड्राफ्ट तैयार करते ही फिर सौंपुर्द किया है। तो वो जैसे ही आएगा तो फिर वो उस पर आगे बढ़ेंगे।
और एक और इसी को लेकर सवाल कि UCC में जो ड्राफ्ट में यहाँ पे कई तरह की चीज़ें हैं और ये समान नागरिक संहिता यानी हर नागरिक के लिए एक जैसा कानून, तो आ, हमारे देश में अलग-अलग धर्म के लोग भी रहते हैं। हम जैसे मुस्लिम धर्म की बात करें तो उनका एक लॉ, मुस्लिम लॉ अलग बना हुआ है, हिंदू लॉ अलग बना हुआ है। तो आ, मुस्लिम लॉ के अंदर आ, जो विवाह होता है, निकाह होता है, जो आ, तलाक का सिस्टम होता है, इद्दत का है, हलाला का है, कई तरह की उनकी अपनी तरीके हैं।
तो जब समान कानून होगा तो ये सारी चीज़ें भी खत्म हो जाएंगी। तो इसे आप कैसे देखते हैं? मतलब क्या सभी धर्मों के लोगों को मना पाना कैसे हो पाएगा?
उत्तराखंड राज्य ने जो कमेटी प्रस्तावित की थी और उस कमेटी ने सभी समुदायों से बातचीत करते हुए और सभी नागरिकों से और उसके बाद वो एजेंडा तैयार किया। और मैं कह सकता हूँ कि दूसरा समुदाय जिसकी बात हम करते हैं कि मुसलमान से, उन्होंने भी बढ़ चढ़ करके इसमें स्वीकार्यता दी है, क्योंकि इसमें धर्म आड़े नहीं आता है। लोग भ्रमित कर रहे हैं और वो लोग हैं जो कि इस देश के प्रति आस्था नहीं रखते हैं, यहाँ का खा रहे हैं, यहाँ का पी रहे हैं और यहाँ का गुणगान गा रहे हैं दूसरी जगह का। तो ऐसे लोग हैं तो मैं कह सकता हूँ जो वास्तव में इस देश से प्रेम करते हैं, जो इस देश से वास्ता रखते हैं और जो समझते हैं कि हम इस भारत के निवासी हैं, हमारा कर्तव्य, हमारा धर्म ये है कि हम यहाँ के बारे में सोचें। असली धर्म ये है कि राष्ट्र के बारे में, देश के बारे में, इसके हित में क्या है वो सोचना। तो वो उस समुदाय के लोगों ने भी उसमें स्वीकार्यता दी है और आज वही ड्राफ्ट मैं कह सकता हूँ कि सामने लाया, तैयार किया है। जहाँ तक धर्म की बात है, इसमें धर्म कहीं आड़े नहीं आएगा, पूजा पद्धति कहीं आड़े नहीं आएगी। सब अपने अपने धर्मों के आधार पर और अपने अपनी पूजा पद्धति के आधार पर अपना वो सब कुछ कार्य कर सकते हैं। ये केवल हमारा यह है कि कानून जब हमारे लिए तो अन्य के लिए नहीं। कि मोदी जी जब ये कहते हैं कि सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, सबको एक साथ लेते हुए आगे बढ़ना, देश को विकास की ओर ले जाना, दो हज़ार सैंतालीस अपना भारत, अपना देश, अपना कल्चर, अपनी संस्कृति, और जो विश्व के अंदर भी मैं कह सकता हूँ आने वाले समय में एक पहल करेगा और भारत उन अग्रणी राज्यों में होगा जो पूरे विश्व का नेतृत्व करेगा। इस ओर मोदी जी बढ़ रहे हैं। तो यह इसके लिए तो हिंदुओं के लिए दो बच्चे हैं, तीन बच्चे हैं, विकास की जहाँ तक हम बात करते हैं, तो क्यों ना औरों के लिए भी ये होना चाहिए। ये कानून ये इस तरह का विषय उसमें अधिकतर आता है और उनके लिए भी ये होना, तो देश के बारे में, देश के हित के बारे में चिंतन करना, तो ये सब होना पड़ेगा ना, इस तरह का आएगा होगा। लेकिन पूजा पद्धति का इसमें कोई किसी प्रकार का वो नहीं है, संदेह नहीं होना चाहिए। वो अपने अपने उस पर पूजा पद्धति कर सकते हैं।
और अभी हाल ही में हमने देखा कि जो बीजेपी के वरिष्ठ नेता हैं लाल कृष्ण आडवाणी जी, तो उनको भारत के सर्वोच्च नागरिक यानी कि भारत रत्न से नवाजा जाएगा और खुद प्रधानमंत्री जी ने ट्वीट करके इसकी जानकारी दी है। उसके बाद हम देखते हैं कि जो बीजेपी के एक और वरिष्ठ नेता हैं मुरली मनोहर जोशी जी, वो उन्हें बधाई देने के लिए पहुंचे, लेकिन इस पर कहीं ना कहीं जो कांग्रेस के नेता हैं Harish Rawat, उन्होंने सवाल उठाया कि भाई सिर्फ लालकृष्ण आडवाणी को ही क्यों, मुरली मनोहर जोशी हैं, उन्हों उनका भी है, मतलब उनको भी दे सकते हैं, तो वो क्यों नहीं? तो इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
देखिए, पहली बात तो यह है कि मैं हम बधाई देना चाहेंगे देश के महामहिम राष्ट्रपति जी को, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी को, और जिन्होंने आज उस व्यक्तित्व को एक भारत रत्न से नवाजने का काम किया है। वह आडवाणी जी जिन्होंने अपने को देश के लिए समर्पित और जो बाल्यावस्था से लेकर के देश के बारे में चिंतन करना, मनन करना, राष्ट्र सर्वोपरि, इसके बारे में ही लगातार लगातार अपने को खपा दिया। और हमारे मैं कह सकता हूँ कि सबके शुभ चिंतक, मार्गद्रष्टा और जो उन्होंने कि एक विचार और एक उद्देश्य, लक्ष्य और भारतीय जनता पार्टी और जनसंघ की स्थापना से लेकर के इस तक जो उन्होंने की जो ये यात्रा चल रही है, और ये हम सबका सौभाग्य है। हम अपने को गौरवान्वित महसूस करते हैं कि ऐसे व्यक्तित्व को भारत रत्न से नवाजा गया। इसके लिए हम माननीय अपने सदैव आडवाणी जी को बधाई देंगे और साथ में माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी का और राष्ट्रपति का भी हम लोग धन्यवाद करना चाहेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया उत्तराखंड तक से बातचीत करने के लिए।
Thank you sir.
तो ये थे हमारे साथ उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री और गढ़वाल से सांसद tirath singh rawat जी, जिनसे हमने UCC को लेकर बातचीत की और भारत रत्न जिन्हें मिलने वाले लालकृष्ण आडवाणी जी, उनको लेकर भी उनकी प्रतिक्रिया जानी। तो फिलहाल इसी के साथ इतना ही, लेकिन बाकी खबरों के लिए आप देखते रहिए उत्तराखंड तक। नमस्कार।